मैं कृष्णा नगर थाने से अपने घर के लिए जा रहा था आलंबाग नहरिया चौराहे पे ग्रीन लाइट थी उसके बाद मैंने गाड़ी थोड़ी आगे बड़ाई ट्राफिक बहुत था फिर रेड लाइट हो गई यातायाद का पालन करते हैं मैंने अपनी गाड़ी को राइट साइड से महिला एक क्रॉस कर रही थी ग्रीन लाइट पर क्रास करने के बाद फिर वो वापस मुड के आई उसने मेरे गाड़ी से मुबाइल निकाला तोड़ दिया जब तलक मैं बाहर आया मैंने उससे पूछा मेरी क्या गलती है कुछ नी बोली फिर दुबारा उ हो दो दो के फेक्शन लिया मैं सिब यहीं चिला रहा था कि महिला पुलस बिलाई जाये यह मुझे क्यों मार रही है तो जैय आप भी गाड़ी कब दो कर पामाइल तो दोनों मोड हरा कर रहा है हो मेरा मोबाइल轉 घ़र पैसा थियों निकाला है लगब किते का नुफसान होता है छेस्तों रुपए गाड़ी में कैश रखे थे क्योंकि होला डेवर कि इतनी है दोती है नहीं कि इतना ही कमा सकता है उसकी बात क्या हुआ उस घटना के बाद पर पुलिस का क्या रवया रहा क्या आप थाने पहुंचे या आपके अब भी कोई विकायत कराई गई थाने में थाने पर जब गए तो हमने बोला साहब मेरी क्या गलती है मुझे आप छोड़ दीजे लेडिस का पक्ष लिया गया उसकी रिपोर्ट लिखी मगर मेरी कोई सुनवाई नहीं होई हमाई हमाई वकील साहब है रियास साहब ने हमें चुटवाया तो कौन कौन सी धाराओं में पुलिस ने आप मुखदमा लिख दिया रहता है एक सो क्यावन और भी धाराएं बता रहते हैं कि आपके साथ कोई किसी और को भी घटना में उन्हों ने बताया था कि और नहीं कोई निए असल मेरी गाड़ी खाली थी मैं अपने उसी में पीना मुझे नहीं मिला चौविस गंटे में रहा हूं उसके बार पिर आगे कैसे करवाई आप दूबारा थाने कैसे कैसे अपने महिला के ओपर एफ आयार करवाई यह हमाई वकील साहब बैठे हैं इनसे पूछे यह बताएंगा कब करवाई आज कल मैं चूड के पिर मैंने हैं वकील साहब के पास गया हमाई रियाज साहब वकीले नहीं तो अभी पुलिस की करवाई से अप संतुष्छ है या आप क्या चाहते हैं कि प् Elf रिस्पेक्ट जो मुझे मेरी खराब हो गई है वह मुझे इजब्द चाहिए और मेरी गाड़ी का जो नुफान हुआ है जो अभी कुछ हुआ वो मुझे दिया जाए और बस